जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। आज की वीडियो हमारी Railway bridge and tunnel जो सब्जेक्ट है उसमें जितना भी Railway का पोर्शन है उसकी ये लास्ट वीडियो होगी। ओके, Railway हमारा इसमें ऑलमोस्ट 60% syllabus कवर करता है। इसके बाद ब्रिज और टनल टॉपिक बचते हैं, उसको हम आगे कवर करवाएंगे। तो ठीक है, आज की वीडियो हमारी Railway टॉपिक की लास्ट वीडियो होगी। इसमें हम कवर करने वाले हैं Railway station के बारे में, factor affecting selecting of site for railway station, requirement of railway station, types of railway station जिसमें way side, junction and terminal station. इसके बाद Station yards क्या होता है और उसके कुछ टाइप्स जैसे passenger bogie yard, goods yard, locomotive yard और Marshalling Yard. इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी लोग मेरे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल civil engineering chapterwise को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप ये सब्सक्राइब बटन है इसको प्रेस कीजिए। साथ ही साथ ये जो बेल आइकन है इसको आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली जो भी वीडियो आए उनको आप देखें, उनका नोटिफिकेशन आपको मिले और बेनिफिट लें। Railway station, आप सभी को Railway station क्या होता है इसके बारे में पता होगा, आपने कभी ना कभी ट्रेन से ट्रैवल किया होगा। A railway station is a railway facility और area where train regularly stops, load और अनलोड, पैसेंजर और फ्राइट और बोथ। ठीक है, तो ये स्टेशन, Railway station क्या होता है, जहाँ पे रेगुलरली ट्रेनें आती हैं, वहाँ पे सामान की या फिर पैसेंजर की लोडिंग अनलोडिंग होती है, पैसेंजर उसमें चढ़ते हैं उतरते हैं। ठीक है, वहाँ पे जो सामान कई बार उतरता है और वहाँ पे लोडिंग होती है उसको लोडिंग अनलोडिंग बोलते हैं। ठीक है, तो दोनों काम भी होते हैं। ठीक है, it generally consist of at least one track side platform. इसमें एक साइड प्लेटफॉर्म होता है और एक स्टेशन बिल्डिंग भी होती है। ठीक है, providing such essentially service such as ticket sale, जहाँ पे टिकट बिकती हैं, वेटिंग रूम होता है, आपके जो बैगेज हैं उनको रखा जाता है, फ्राइट सर्विस जहाँ पे माल का लोडिंग अनलोडिंग होता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे होती हैं। स्टेशन में भी ग्राउंड लेवल, ये ज़मीनी तो ज़मीनी लेवल पे हो सकता है, अंडरग्राउंड ज़मीन के अंदर भी हो सकता है और एलिवेटेड ज़मीन के ऊपर भी हो सकता है। ठीक है, तीनों टाइप के हमारे Railway station होते हैं। जैसे आपने मेट्रो में कभी ट्रैवल किया हो तो अंडरग्राउंड भी होता है और एलिवेटेड भी होता है। ठीक है, और मोस्टली हमारा Railway station ग्राउंड लेवल पे ही मिलता है। ठीक है, अब देखते हैं फैक्टर्स। जब हम कोई Railway Station बनाते हैं तो उसकी साइट हम कैसे चूज़ करते हैं, ठीक है। It should be affordable distance from the localities, ठीक है। Railway station की जो साइट होगी जहाँ पे इसका निर्माण किया जाएगा वो लोकल जो एरिया होगा उसके नज़दीक होना चाहिए, ठीक है, ताकि कम पैसे में कोई भी पैसेंजर वहाँ पे इजीली आ सकता है। It should have proper approach road, वहाँ पे अप्रोच रोड यानी कि जो पास में शहर है या गांव है वहाँ से आपका Railway Station के बीच में कनेक्टिविटी होनी चाहिए, ठीक है, ताकि इजीली वो रोड के थ्रू वहाँ पे आ सकते हैं। Fairly level ground is preferred, यानी कि जो हमारी ज़मीन होगी वो ज़्यादा ऊबड़ खाबड़ ना हो, ठीक है, यानी कि उसका लेवल ऑलमोस्ट सिमिलर हो। Sufficient land availability for future expansion and development, ठीक है, ऐसा ना हो कि हम जहाँ पे Railway का, Railway Station का निर्माण करने जा रहे हैं, अगर फ्यूचर में हमें उसको बढ़ाना पड़े, यानी कि स्टार्टिंग में दो या तीन ट्रैक का हमारा Railway Station हो, उसके बाद हमें उसको चार पाँच और ज़्यादा एक्सपेंशन उसको बढ़ाना हो अपने Railway Station को, वो ना हो पाए, ठीक है। तो हम पहले ही ये डिसाइड करके चलते हैं कि फ्यूचर में इसका डेवलपमेंट हो सकता है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें ज़मीन को चूज़ करना होगा। अब रिक्वायरमेंट्स, Railway Station पे क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। उससे पहले ये आप फोटो देखिए, ये है अम्बाला शहर। यहाँ पे एक नेम टैग इस पे दिखा है, बोर्ड होता है। हर एक Railway Station पे आपको ये कलर येलो कलर पे ब्लैक में लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। आपने कभी नोटिस किया हो तो इसके नीचे एक रेड कलर की लाइन में कुछ लिखा होता है, समुद्री तल से ऊंचाई। ये क्या होता है? अगर आपने सर्वे सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको ये पता होगा। तो कमेंट करके मुझे बताइए कि ये क्या होता है और आपके शहर के आसपास जो भी Railway Station है उस पर इसका मीन सी लेवल या समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है और उसका मतलब क्या है, ठीक है। अगर नहीं पता है तो वो भी मुझे बताइए, तो वो भी मैं बताऊंगा फिर। अब देखते हैं इसके points. The arrangement for controlling and movement of train by signals. Railway station जहाँ पे बना हो वहाँ पे ट्रेन का मूवमेंट सिग्नल के द्वारा किया जा सके, ठीक है। Sufficient space available for receiving, sorting, dispatching of train, ठीक है। यहाँ पे एक स्पेस जो है वो अच्छा हो, ज़्यादा हो, ताकि वहाँ पे जो ट्रेनें आएँ उसको हम रिसीव कर सकें, ठीक है। ट्रेन में अगर कुछ हमें चेंज करना है, उसके बोगी को हमने चेंज करना है या शंटिंग करना है। शंटिंग का होता है जैसे Railway Station, Railway के जितने भी बोगी होती हैं, जो वैगन्स होते हैं, जो डब्बे होते हैं, ठीक है, उनको वैगन भी बोलते हैं, डब्बे भी हिंदी में हम बोल देते हैं और जनरली हम उसको वैगन ही बोलते हैं, ठीक है। तो वैगन को हम कई बार सामान के लिए एक ट्रैक पे छोड़ देते हैं और इंजन हो जो होता है उसको हम आगे भेज देते हैं, ठीक है। तो उसको शंटिंग बोलते हैं, जब रेल पूरी ट्रेन को छोड़ के इंजन हट जाता है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे जो प्रोसेस होते हैं वो सारे वहाँ पे इजीली हो सके, ठीक है। फिर है सफिशिएंट नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म हो वहाँ पे, ठीक है, ताकि पैसेंजर और जो सामान वहाँ पे आ रहा है वो अच्छे से ऑपरेट उसको किया जा सके, ठीक है। Arrangement for inspection and maintenance of track, track का मेंटेनेंस और इंस्पेक्शन अच्छे से हो सके। Easy and comfortable approach road, railway station पे जो रोड आ रहा है वो इजी और कंफर्टेबल हो, ठीक है। वेटिंग हॉल हो वहाँ पे, टायरिंग रूम हो। Guide map of city for separate arrival and departure of train, ठीक है, वहाँ पे गाइड मैप होना चाहिए सिटी का। Booking office for issuing ticket and for goods, ठीक है, टिकट के लिए और सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने के लिए बुकिंग ऑफिस हो वहाँ पे। Name board of the station, ठीक है, जैसा कि ये आप देख सकते हैं। फिर है स्टाफ रूम हो, अरेंजमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, पीने का पानी हो, डब्ल्यू सी आपको पता है वाटर क्लोजेट होते हैं, और बाथरूम हो, सूटेबल लाइट अरेंजमेंट हो, ठीक है, एंड इंक्वायरी ऑफिस जहाँ पे पूछताछ की जा सके, सिक्योरिटी गार्ड रूम, सिक्योरिटी के लिए गार्ड रूम होना चाहिए। तो ये सारी फंक्शन वहाँ पे होने चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं टाइप्स, ठीक है। फर्स्ट हमारा way side station. This type of stations are located on running line, running line पे ये लोकेट होते हैं। These allow faster train to overtake slower train. Faster train जो होती है उसको ये अलाउ करते हैं कि स्लोअर ट्रेन को ओवरटेक कर सके। Okay, for this loop line and sidings are provide. देखिए इसमें क्या होता है, दो होती है मेन लाइन, एक अप साइड और एक डाउन साइड, ठीक है, दोनों डायरेक्शन में जाने के लिए। ये सुपर फास्ट लाइन होती है, इस पे ट्रेन को रोकने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। अगर ट्रेन को रोकना है, यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे रोकना है, तो क्या करेंगे, तो जैसे इधर से आ रही ट्रेन, तो यहाँ से इसको क्रॉसिंग करके और इस प्लेटफॉर्म पे इसको लेके और खड़ा कर देंगे। यहाँ पे ट्रेन को हमने खड़ा कर दिया। अब पीछे से कोई दूसरी ट्रेन सुपर फास्ट है जो यहाँ पे नहीं रुकनी है और उसको हमने ओवरटेक करवाना है अपनी स्लो ट्रेन से, ठीक है। तो इस Railway ट्रैक से हम इसको आगे भेज देंगे। ऐसे ही इसमें करेंगे, इस तरफ से भी, जब एक बार थोड़ा क्लियर करके अभी दिखाता हूँ। इस तरफ से कोई ट्रेन आती है और जैसे मालगाड़ी है, ठीक है, गुड्स गार्ड है, ठीक है, सॉरी गुड्स कैरियर हमारी जो ट्रेन होती है, तो उसको हम क्या करेंगे, इस ट्रैक से लाके और इस लाइन पे खड़ा कर देंगे यहाँ पे, और पीछे से जो सुपर फास्ट आती है, शताब्दी होती है या कोई और भी जो स्पेशल ट्रेन होती है, उनको हम इस ट्रैक से आगे भेज देते हैं। यानी कि यहाँ पे ओवरटेक करने के लिए हम इसको रोक देते हैं और सुपर फास्ट ट्रेन को आगे भेज देते हैं। तो इस टाइप के Railway station को बोलते हैं Way-side Station. अब है Junction Station. Junction Station क्या होता है? जहाँ पे एक दो नहीं काफ़ी अलग-अलग डायरेक्शन से ट्रेनें आती हैं और अलग-अलग डायरेक्शन में ट्रेनें जाती हैं। ठीक है, जैसे आप यहाँ से देख सकते हैं, एक ट्रेन इधर से आ रही है, इधर से आ रही है और इस तरफ जा रही है ट्रेनें। ठीक है, तो डायरेक्शन इन सब की अलग है, मिलती सारी एक ही जगह पे है। ठीक है, यहाँ पे इकट्ठी होती हैं और जिसको जिस डायरेक्शन में जाना है उस डायरेक्शन में इनको भेजा जाता है। ठीक है, तो ऐसे Railway station जहाँ पे काफ़ी सारी डायरेक्शन से ट्रेनें आती हैं और काफ़ी सारी डायरेक्शन में ट्रेनें जाती हैं, तो वो होते हैं हमारे Junction Station. अब आता है Terminal Station. Terminal Station क्या होता है? जहाँ पे ट्रेन को आको रुकना होता है। फाइनल जो स्टेशन होता है जहाँ पे ट्रेन टर्मिनेट होती है वो होता है Terminal Station. ठीक है, ये देखिए, ये है ट्रैक, यहाँ पे आके ट्रेन को रुकना होगा क्योंकि आगे रास्ता ही नहीं है। ठीक है, ऐसे ही इस लाइन पे आके ट्रेन को रुकना होगा, ऐसे ही इस पे, इस पे, इन सभी पे आके ट्रेन को रोक दिया जाता है। यहाँ पे ट्रेन आके टर्मिनेट हो जाती है, यानी ख़त्म हो जाती। अब इसके बाद इसको वापस भेजा जाएगा जहाँ पे इसको दूसरी डायरेक्शन में अपने अकॉर्डिंग भेज सकते हैं। ठीक है, अब देखते हैं Station yards क्या होता है। Station yards क्या होता है? ये एक ओपन एरिया होता है जिसमें अलग-अलग टाइप्स होते हैं। जैसे first passenger bogie yard, goods yard, locomotive yard, marshalling yard. आप ये स्टेशन का एक व्यू देख रहे हैं। ठीक है, ऐसे ही आप एक एक करके हम इनको देखेंगे। Passenger bogie yard, passenger bogie yard क्या होता है? जहाँ पे जो बोगी होती है, ये आपकी एक बोगी बोलते हैं, इसको हम वैगन भी बोलते हैं और हिंदी में डब्बा भी बोल देते हैं। ठीक है, ट्रेन का डब्बा। ठीक है, तो जहाँ पे Passenger बोगी आके रुकती है तो उस पे एक स्पेस अवेलेबल होता है, ये स्पेस। ठीक है, जहाँ पे पैसेंजर आके बैठते हैं, ठीक है, रेस्ट करते हैं, वेट करते हैं, पानी पीते हैं या और भी जो भी चीज़ हम यहाँ पे करते हैं, वो जो एरिया होगा उसको बोलते हैं Passenger bogie yard. ठीक है, to provide safe movement of passenger, passenger का सेफ मूवमेंट के लिए प्रोवाइड फैसिलिटीज़ जहाँ पे banking, inquiry, waiting place for passenger etcetera. ठीक है, जहाँ पे पैसेंजर आके रुकते हैं, टिकट लेते हैं, इंक्वायरी करते हैं, वेट करते हैं, तो वो सारा जितना भी एरिया होता है वो होता है हमारा Passenger bogie yard. ओके, अब देखते हैं Goods Yard, जहाँ पे सामान रखा जाता है, ठीक है, सामान लोड अनलोड जहाँ पे किया जाता है वो सारा एरिया हमारा होता है Goods Yard. ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने सारे ट्रक्स यहाँ पे खड़े हैं। ये सामान इसमें ये बोगी हैं जो कंटेनर हैं, इनमें सामान को लोड कर रहे हैं या फिर यहाँ से सामान को लेके जा रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, अनलोडिंग हो रही है। तो ये सारे काम जहाँ पे होते हैं वो होता है Goods Yard. ठीक है, अब होते हैं Locomotive Yard. लोकोमोटिव क्या होती है? ट्रेन को ही लोकोमोटिव बोलते हैं। ठीक है, जहाँ पे ट्रेन को रखा जाता है। ठीक है, जैसे अब ट्रेन जहाँ पे टर्मिनेट हो गई, यहाँ पे ट्रेन ख़त्म हो गई, अब ट्रेन की सर्विस उसके अंदर पानी डाला जाता है जो कि वॉशरूम के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, और भी काफ़ी सारी चीज़ें उसमें कम हो जाती हैं, ऑयलिंग करना होता है, उसको ठंडा करना होता है, कोई रिपेयर का काम है तो वो करना होता है, मेंटेनेंस का काम है वो करना होता है, उसके अंदर क्लीनिंग करनी होती है, तो वो सारे काम हम इस एरिया में आके करते हैं। ठीक है, तो जहाँ पे ट्रेनें आती हैं और वहाँ पे कूलिंग, ट्रेन को ठंडा किया जाता है, वाटरिंग, काफ़ी दूर का जब सफ़र तय होता है तो ट्रेन के काफ़ी सारे पार्ट्स बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, तो वहाँ पे आके उसको रेस्ट किया दिया जाता है और धीरे धीरे वो ठंडी भी हो जाती है। ठीक है, वाटरिंग, उसको पानी भरा जाता है या पानी से सफाई की जाती है, रिपेयरिंग, ऑयलिंग, क्लीनिंग एटसेट्रा जितने भी काम होते हैं ये ट्रेन को यहाँ पे आके किया जाता है और इसी को बोलते हैं Locomotive Yard. ठीक है, अब आता है Marshalling Yard. In this type the different lines empty wagons are received. ठीक है, these trains are separated and dispatched to respective destination. इसमें आपको क्या समझा, देखिए एक जो ट्रेन है वो कैसे बनती है, उसमें काफ़ी सारे बोगी होते हैं। ठीक है, उनको हम वैगन भी बोलते हैं। ठीक है, खाली वैगन काफ़ी सारे होते हैं। देखिए फर्स्ट तो होता है, जैसे हम बात करें जर्नल बोगी, ठीक है, जर्नल बोगी जिसमें जर्नल टिकट के साथ हम सफ़र करते हैं। ठीक है, फिर आती है एक स्लीपर क्लास। ठीक है, अब स्लीपर क्लास के बाद आता है AC room, sorry AC bogie होती है। ठीक है, एसी बोगी के बाद जहाँ पे कुकिंग और अलग चीज़ होते हैं किचन के लिए या फिर पेंट्री बोगी वो होती है। तो अलग-अलग काइंड के यहाँ पे बोगी होती है। ठीक है, कहीं पे जहाँ सीटिंग का ही होता है, सीटिंग वाली होती है, ठीक है, इसमें लेट नहीं सकते, तो अलग-अलग काइंड की यहाँ पे बोगी होती है। तो ये एरिया वो होता है जहाँ पे अलग-अलग टाइप की बोगियों को हटाया जाता है या फिर उनको असेंबल करके एक पूरी ट्रेन को तैयार किया जाता है। तो वो यार्ड हमारा होता है Marshalling Yard.
ठीक है, जैसे अलग-अलग टाइप के बोगी यहाँ पे आई, खाली बोगी है, उसमें कोई Passenger नहीं होता और उसको कंबाइन करके हम एक ट्रेन को बनाते हैं पूरी। वो पूरा प्रोसेस कंबाइन करना या फिर उनको सेपरेट करना, वो होता है हमारा Marshalling Yard में। ठीक है, आप समझे क्या होता है हमारा मार्शलिंग और Marshalling Yard. ठीक है, तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, इसको अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, have a good day.